तो let us study about the junction transistor ठीक है। अभी तक हमने जो पढ़ा है वो पढ़ा है हमने पी एन जंक्शन डायोड, है ना। पी एन जंक्शन डायोड में हमने क्या किया है, हमने एक पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर को आपस में सैंडविच किया है, डिफ्यूज़ किया है, है ना। तो बीच में एक जंक्शन बना हुआ था, इस जंक्शन को हमने क्या बोला, it is called P N junction. तो ये बन गया डायोड, क्योंकि इसमें दो टाइप के सेमीकंडक्टर्स हैं, P type and N type. लेकिन जब हम जंक्शन Transistor की बात करते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें हम फॉर एग्जांपल एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लेंगे, ठीक है, ये हमारा एक पी टाइप सेमीकंडक्टर हो गया, ठीक है। यहाँ से और एक P type semiconductor similar, exactly यही, यही वाला पी टाइप सेमीकंडक्टर लेंगे। मान लीजिए अगर ये सिलिकॉन है तो यहाँ से भी सिलिकॉन ही ले जाएँगे, लेकिन पी टाइप दोनों होने चाहिए, ठीक है। तो इनके बीच में, इनके बीच में हम डिफ्यूज़ करते हैं, हम सैंडविच करते हैं एक एन टाइप सेमीकंडक्टर को, ठीक है, लाइक दिस। क्या किया हमने, हमने पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया, ठीक है, P type semi two, two type two, दो हमने लिए, पी टाइप सेमीकंडक्टर्स दो लिए हमने, लेकिन सिमिलर है ना, सेम नेचर के है, लेकिन अगर ये जर्म-, जर्मेनियम है तो ये भी जर्मेनियम होगा, अगर ये सिलिकॉन है तो ये भी सिलिकॉन है ना। जो ये, जो ये सेमीकंडक्टर है वही सेम सेमीकंडक्टर ये भी है, लेकिन दोनों क्या है, पी टाइप है। इन दोनों के बीच में हमने क्या किया, एन टाइप सेमीकंडक्टर डाल दिया, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, इसमें होगा जो ये पी टाइप और ये एन टाइप है, इनके बीच में एक जंक्शन बनेगा, जिसको पी एन जंक्शन कहते हो, लाइक दिस, है ना, ये एक जंक्शन बन जाएगा। और यहाँ भी इस एन और इस पी के दरमियान एक जंक्शन बन जाएगा, जिसको हम डिप्लीशन रीजन भी कहते हैं ना, डिप्लीशन रीजन या जंक्शन। तो ये जो हमारा डिवाइस बन गया, इसमें क्या किया, दो पी टाइप है और एक एन टाइप है। जो ये एन टाइप है, it is sandwiched between two P type semiconductors. Similarly, similarly we can take like this, मेरे पास दो एन टाइप सेमीकंडक्टर होंगे, सेम नेचर की, सिमिलर, है ना। तो इनके बीच में क्या करूँ मैं, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर डाल देता हूँ। दो एन टाइप के बीच में मैंने पी टाइप सेमीकंडक्टर डाल दिया। तो यहाँ पर भी क्या होगा, सेम हमारे पास यहाँ पर भी एन पी जंक्शन बन जाएगा और यहाँ पर पी एन जंक्शन बन जाएगा, लाइक दिस, है ना, डिप्लेशन रीजन। तो ये जो डिवाइस मैंने बना दिया पी एन पी या एन पी एन, इसको हम बेसिकली कहते हैं जंक्शन Transistor, ठीक है। तो जंक्शन Transistor है क्या basically? Junction transistor is a device which is made up of three semiconductors, यानी हम थ्री टाइप्स, दो टाइप के सेमीकंडक्टर होते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें से क्या होता है, हमारे पास दो, दो डिप्लीशन रीजन्स यानी दो जंक्शंस बनते हैं, दो जंक्शंस बनते हैं और three terminals like P N and P, इनको हम कहेंगे टर्मिनल्स, ठीक है, एन पी एंड एन। तो हमारे पास जंक्शन Transistor में कुछ इस तरह से हम बनाते हैं, दो पी टाइप के बीच में एन टाइप को सैंडविच करते हैं या दो एन टाइप के बीच में पी टाइप को सैंडविच करते हैं, ठीक है। तो इससे हमारे जंक्शन Transistor में we have two junctions, दो जंक्शन बनते हैं। हालाँकि पी एन जंक्शन डायोड जो हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है ये वाला, इसमें एक ही जंक्शन बनता है और दो टर्मिनल थी, P type and N type, right. लेकिन यहाँ पर तीन टर्मिनल्स हैं और हमारे पास दो जंक्शन बने हुए हैं, तो टू जंक्शंस एंड थ्री टर्मिनल्स, ठीक है। तो इस डिवाइस का नाम है जंक्शन Transistor, इसी का नाम हमने रखा है जंक्शन Transistor, ठीक है। अब जंक्शन Transistor हमने क्या देखा, हमने हमारे पास two types of junction transistors हैं। या तो हम पी एन पी बना सकते हैं, यानी एन को हम दो पी के दरमियान सैंडविच करेंगे, या हम एन पी एन बना सकते हैं, पी को दो एन के दरमियान सैंडविच करेंगे। तो हमारे पास दो तरह के जंक्शन Transistor है, एक है N P N, N P N और दूसरा है P N P. So we can say we have two, two types of junction transistors, one is NPN transistor और दूसरा है पीएनपी Transistor, ठीक है। तो इसमें कितने होते हैं, तीन, तीन टर्मिनल्स होते हैं एक Transistor में, जबकि हालाँकि एक डायोड में पीएन जंक्शन डायोड, डायोड है ना, तो दो, दो टर्मिनल्स होते हैं। लेकिन जब हम जंक्शन Transistor की बात करते हैं तीन टर्मिनल्स बनते हैं, इसको हम इसलिए ट्रायोड भी कह सकते हैं। We can call it sometimes as triode because इसमें तीन टर्मिनल्स पाए जाते हैं, एन पी एन और पी एन एंड पी, ठीक है। अच्छा, अब जो आपको ये दिख रहा है लेफ्ट साइड, जैसे हम पहले हम पी एन पी की बात करेंगे दो मिनट के लिए, फॉर एग्जांपल ये पी एन पी की बात करेंगे, ठीक है, पी एन पी Transistor जो लेफ्ट में है पी, ठीक है, इसको हम कहते हैं इमिटर, इसको हम कहते हैं इमिटर। अच्छा, चलो पहले इसको समझते हैं। जो ये मैं दोबारा बनाता हूँ, जैसे ये है, ठीक है, ये हमारा हो गया पी, ये है एन और ये है पी, ठीक है, ओके। जो ये पी है, इस पी का नाम है इमिटर, हम इसको बोलते हैं it's called emitter, emitter, ठीक है। क्यों इमिटर कहा जाता है इसको? अच्छा, पहली बात ये है कि जो इमिटर होता है इसमें जो हम डोपिंग करते हैं, इसमें जो हम डोपिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा डोपिंग करते हैं। So this emitter, this emitter, this left side जो हमारे हमारे पास सेमीकंडक्टर है, पी है फॉर एग्जांपल इस केस में, है ना, तो ये जो पी टाइप सेमीकंडक्टर यहाँ पर है, it is heavily doped. इसकी बहुत ज़्यादा डोपिंग करते हैं। डोपिंग का मतलब तो पता है आपको, डोपिंग का मतलब होता है एडिशन ऑफ इम्प्योरिटीज़, है ना। तो ये तभी पी टाइप बन गया जब मैंने इसमें क्या किया, एडिशन ऑफ इम्प्योरिटीज़ किया होगा, ठीक है। तो मैंने इसमें ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी, एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में जब हम ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी ऐड करते हैं तो वहाँ पर बनता है पी टाइप सेमीकंडक्टर। तो जो पी टाइप बन गया है ऑलरेडी, जो मैंने बनाया हुआ है पी टाइप सेमीकंडक्टर, इसमें मैंने ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटीज़ बहुत ज़्यादा डाली होंगी, तो उसका मतलब होता है हेवीली डोप्ड, है ना। तो मैंने डोपिंग बहुत ज़्यादा की है इसमें। अच्छा, ये भी पता है आपको, जितना आप डोपिंग ज़्यादा करोगे उतना इसमें होल्स ज़्यादा क्रिएट होंगे, है ना। यह है ना पी टाइप सेमीकंडक्टर, तो इसमें क्या होगी, होल्स बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ हेवीली डोपिंग से इसमें, इसका मतलब ये हुआ जो इसमें मेजॉरिटी कैरियर्स हैं वो तो होल्स हैं, because it's a P type semiconductor, है ना। तो this is a P type semiconductor, इसको हम कहते हैं इमिटर, क्योंकि ये हेवीली डोप्ड होता है, इसमें बहुत डोपिंग की जाती है, उसकी वजह से मेजॉरिटी कैरियर्स जो होल्स हैं वो उनकी कॉन्सेंट्रेशन बहुत ही ज़्यादा होती है। अच्छा, जब हम इस पी को एन के साथ यहाँ पर कनेक्ट करते हैं तो क्या होगा, these holes will move towards N, because N में क्या होता है, एन में सुनिए, एन में जो डोपिंग होती है बहुत कम होती है, लाइटली डोप्ड, लाइटली डोप्ड, ठीक है। जो हमारा एन होता है, एन टाइप सेमीकंडक्टर, इसकी डोपिंग बहुत ही कम करते हैं। यानी एन टाइप सेमीकंडक्टर कैसे बनता है, जब हम एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर को पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी के साथ डोपिंग करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर एन टाइप बनता है। लेकिन यहाँ पर जो मैंने पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी ऐड की होगी वो बहुत ही कम है, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से ये होगा जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर में, वो कम होंगे। मेजॉरिटी कैरियर्स इलेक्ट्रॉन ही हैं इसमें, लेकिन कम है because doping कम की है मैंने, ठीक है। तो एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो मेजॉरिटी कैरियर्स की कॉन्सेंट्रेशन होगी वो कम होगी। अच्छा, अब जब होल्स यहाँ से ट्रांसफ़र हो जाएंगे एन की ओर, है ना, तो इसके क्या मतलब हुआ, तो पी टाइप से होल्स जाते हैं एन टाइप की ओर, ठीक है, पी टाइप से होल जाते हैं एन टाइप की ओर, ओके। तो इसको हम कहते हैं, जब ये पी टाइप से होल जाएंगे एन टाइप में, तो हम कहेंगे कि इस पी टाइप ने मेजॉरिटी कैरियर्स को इमिट किया, है ना, इमिट किया, ठीक है। तो that is why it's called emitter, because majority carriers are emitted by this P type semiconductor, ठीक है, because majority carriers are emitted by this P type semiconductor.
ओके, ठीक है। वो जो मेजॉरिटी कैरियर्स एन में चले जाएँगे, ठीक है, तो इसके बाद एन से गुजर के जाएँगे कहाँ, इस वाले पी टाइप में, इस वाले पी टाइप में, ठीक है। तो ये वाला पी टाइप जो है राइट साइड में, इसमें जो हमें डोपिंग की होती है that is moderate doping, moderate doping, ठीक है। यानी इसमें एन टाइप से ज़्यादा डोपिंग हुई है और पी टाइप से कम डोपिंग हुई है, इसको हम कहते हैं मॉडरेट डोपिंग। तो एमिटर से मेजॉरिटी कैरियर्स निकलते हैं एन की ओर और एन से निकलते हैं पी की ओर। तो पी बेसिकली क्या करता है, कलेक्ट करता है मेजॉरिटी कैरियर्स को, ठीक है। इस केस में मेजॉरिटी कैरियर्स होल्स हैं, तो जो ये पी है ये होल्स को कलेक्ट करता है, इसलिए हम इसको नाम रखते हैं collector, because it collects the majority carriers, है ना। यहाँ पर मेजॉरिटी कैरियर्स होल्स हैं, तो पी दिस वाला पी टाइप सेमीकंडक्टर इमिट करता है और दिस वाला पी टाइप सेमीकंडक्टर कलेक्ट करता है। तो इसका हम नाम रखे हैं एमिटर, इसका हम नाम रखेंगे कलेक्टर। बीच में जो मैंने ये एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया है जिसकी डोपिंग मैंने बहुत कम की है, ठीक है, इसका हम नाम रखते हैं it is called base, it is called base. इसका क्या फंक्शन है, बेस एक इंटरेक्शन बना देता है इस पी टाइप सेमीकंडक्टर को और इस पी टाइप सेमीकंडक्टर के बीच में जो इंटरेक्शन बनेगा वो बनेगा इस बेस के थ्रू, है ना। So base provides the proper interaction between these two type of semiconductors, ठीक है। तो फाइनली हमने क्या समझा, पहले वाले पी टाइप को एमिटर कहेंगे, इसको बेस कहेंगे और इसको कहेंगे कलेक्टर। एमिटर क्यों कहते हैं, because it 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 emits the it emits the majority carriers. Base base proper interaction बना देता है, ठीक है, और जो ये कलेक्टर है ये कलेक्ट करता है मेजॉरिटी कैरियर्स को, ठीक है। अच्छा, अब ये जो हाँ ये जो हमारा Transistor है इसको हम सिंबॉलिकली लिखेंगे थोड़ा, ठीक है। कैसे लिखेंगे, अच्छा हम देखिए ये जो पी एन और पी है, हम जब बायसिंग करते हैं ना तो क्या करते हैं, ये जो पी टाइप सेमीकंडक्टर है, ठीक है, देखिए पी टाइप और यहाँ से N type like this, P और एन के बीच में जो हम बैटरी कनेक्ट करते हैं लाइक this, ठीक है, लाइक this. N को मैं बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करता हूँ और पी को मैं बैटरी के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, इससे जो हमारा पी एन ये वाला जंक्शन, पी एन जंक्शन है ना, लेफ्ट साइड का जो जंक्शन बन गया पी एन जंक्शन, ये हो गया फॉरवर्ड बायस, इसको मैंने कनेक्ट किया फॉरवर्ड बायस में, है ना। इसी तरह जो राइट साइड का जो जंक्शन है एन पी जंक्शन या पी एन जंक्शन भी कह सकते हैं, तो इसमें मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कनेक्शन लेता हूँ पी टाइप से ठीक है, लेता हूँ ऐसे पी टाइप को मैं बैटरी के नेगेटिव के साथ, और यहाँ जो एन टाइप का कनेक्शन है इसको बैटरी के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करता हूँ। तो ये वाला जंक्शन, ये दूसरा जो जंक्शन है, ये वाला जंक्शन, ठीक है, ये हो गया रिवर्स बायस, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जंक्शन Transistor में हम इस वाले पी एन जंक्शन को, लेफ्ट साइड वाले पी एन जंक्शन को फॉरवर्ड बायस करते हैं और राइट साइड वाला जो जंक्शन है उसको हम रिवर्स बायस भी करते हैं, रिवर्स बायस ही करते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर हमारे पास एन पी एन होता, एन पी एन होता, तब भी हम बिल्कुल ऐसा ही करते, ठीक है। तो ये जो जंक्शन है, ये वाला जंक्शन, इसमें है पी टाइप और है एन टाइप। ये जो पी टाइप, इसका नाम हमने एमिटर रखा, एन टाइप का नाम हमने बेस रखा। तो इस वाले जंक्शन को हम कहते हैं एमिटर बेस जंक्शन, ठीक है। सो एमिटर बेस जंक्शन, ठीक है। सो एमिटर बेस जंक्शन जो है, इसको मैंने क्या किया, फॉरवर्ड बायस। और ये, ये वाला जंक्शन, इसको हम क्या नाम रखते हैं, क्योंकि यहाँ पर बेस है, N, N is base here, P is collector, so it's called base collector junction या कलेक्टर बेस जंक्शन, ठीक है। तो दूसरा जंक्शन हम कहेंगे, ये तो एमिटर बेस बन गया, वो बन गया collector base junction, collector base junction. तो कलेक्टर बेस जंक्शन को हम क्या करते हैं, रिवर्स बायस करते हैं, ठीक है, ओके। तो मैं रिपीट कर रहा हूँ कि अगर ये तो हमारा पी एन पी हो गया, अगर एन पी एन होता ना तब भी हम बिल्कुल ऐसा ही करते। उसमें एन होता हमारा एमिटर, पी होता हमारा बेस और एन होता हमारा कलेक्टर। उसमें भी हम बिल्कुल ही एमिटर बेस जंक्शन को हमेशा क्या करते हैं, फॉरवर्ड बायस, और कलेक्टर बेस जंक्शन को हमेशा करते हैं रिवर्स बायस। अब जब बायसिंग करेंगे तो खुद सोचिए, खुद देख लीजिए क्या होगा। पॉजिटिव पोटेंशियल है तो ये होल्स को रिपेल करेगा, these holes क्या हो जाएंगे, वो मूव हो जाएंगे टुवर्ड्स एन। इसीलिए हम इसको कहते हैं एमिटर, क्योंकि ये करंट को एमिट करता है, होल्स को एमिट करता है, है ना, मेजॉरिटी कैरियर को एमिट यही करता है पी टाइप। वो एन में चले जाएंगे, एन के बाद अच्छा एन में जब होल्स आ गए, है ना, ये वाले होल्स, ये वाले होल्स जब एन में आ गए, यहाँ से एन में हमने क्या किया है, पी टाइप को हमने हाँ रिवर्स बायस किया है, तो इसका नेगेटिव पोटेंशियल इन होल्स को अट्रैक्ट करेगा, राइट। तो वो होल्स कहाँ जाएंगे, इस कलेक्टर में। तो फाइनली इसको हम इसलिए नाम कहते हैं कलेक्टर, क्योंकि कलेक्ट करता है, ये इमिट करता है, और ये एक रास्ता बनता है, एक पुल बनता है ना, एक ब्रिज बनता है बीच में। तो ये प्रॉपर इंटरेक्शन प्रोवाइड करता है पी और पी के दरमियान में। अच्छा, क्योंकि हम जानते हैं इमीटर जहाँ से जब होल्स ट्रांसफ़र हो जाएँगे एन की ओर, तो हम इसको कहते हैं कि करंट फ्लो हो गई, और इस करंट का हम नाम रखते हैं फॉरवर्ड करंट, है ना। इस करंट का हम नाम रखते हैं forward current because forward biasing में है ये वाला जंक्शन, तो ये फॉरवर्ड करंट चलती है, ठीक है। ये जो फॉरवर्ड करंट है ये किसकी वजह से है? होल्स की वजह से है, ठीक है। होल्स कहाँ से कहाँ की ओर जा रहे हैं? होल्स जा रहे हैं इमीटर से बेस की ओर, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं अगर सिंबॉलिकली लिखूं, सिंबॉलिकली कैसे हम लिखते हैं देख लीजिए। जो ये बेस है ना, ये बेस, ठीक है, ये बेस जो एन टाइप या पी टाइप जो भी होगा, इसको जो बेस है इस बेस को हम ऐसे डिनोट करते हैं। देख लीजिए ये, ये टी जो मैं बना रहा हूँ, टी, राइट, ये टी मान लीजिए हमारा बेस होता है। ये सिंबॉलिक, सिंबॉलिक के लिए, इसको डरने की बात नहीं है, कोई परेशान होने की बात नहीं है, ये बस सिंबल है। ये मान लो हमारा बेस बन गया, ठीक है। अच्छा, अब इस बेस में लेफ्ट साइड में कनेक्ट है इमिटर, तो यहाँ से इमिटर का कनेक्शन ऐसे दिखती है, ये लीजिए ये हमारा इमिटर हो गया ऐसे, ठीक है। और राइट हैंड साइड में कलेक्टर, तो ये हमारा कलेक्टर बन गया लाइक this, ठीक है। This is collector here, this is here emitter. लेकिन करंट कहाँ से कहाँ की जा रही है? करंट जा रही है इमिटर से बेस की ओर। तो इमिटर कौन है? इमिटर ये वाला टर्मिनल है। बेस कौन है? बेस ये वाला टर्मिनल है। तो करंट कहाँ से जा रही है? करंट ऐसे जा रही है इमिटर से बेस की ओर, ठीक है, इमिटर से बेस की ओर। तो इस चीज़ को हम थोड़ा ऐसे एन सर्कल कर लेते हैं, ऐसे, है ना, सर्कल बना देते हैं इस चीज़ का लाइक this. तो बस ये हो गया हमारा नोटेशन। इसको मैं ऐसे करूँगा लाइक this, ठीक है। तो ये हमारा बन गया, ये देखो ये कलेक्टर हो गया यहाँ से, ये ये जो टर्मिनल है ये कलेक्टर को कनेक्ट करता है, ये जो टर्मिनल है ये यहाँ से इमिटर को कनेक्ट करता है, और ये जो है ये बेस है, ठीक है। इसको हम यहाँ से ये वाला टर्मिनल बेस रखते हैं। तो ये जो बेस है ये है इमिटर और ये है कलेक्टर। इस एरो का मतलब क्या हुआ, अभी जो मेजॉरिटी कैरियर्स फ्लो हो रहे हैं या अभी जो करंट फ्लो हो रही है that flows from emitter to base. So इस तरह एरो हो गया, emitter to base current flow हो रही है। अब अगर हमारे पास एन पी एन होता, ये तो पी एन पी का है, है ना, ज़रा देख लीजिएगा, अगर हम एन पी एन की बात करेंगे, ठीक है, छोटा सा एन पी एन बना देता हूँ मैं। देखिए ये हमारा एन, ये पी और ये एन, मान लीजिए हमारा ये एन पी एन बन गया यहाँ पर, ठीक है। ये मान लीजिए पी हो गया, ये एन हो गया, ये बन गया। तो पी, ये इस टाइम पे जो हमारा बेस है वो है ये, है ना, ये हमारा बेस बन गया, ये हमारा इमिटर है, तो ये इमिटर है, ठीक है, ये बेस है और ये हमारा कलेक्टर बन गया।
तो इसको हम फॉरवर्ड बायस कर लेते हैं ना, इसको हम फॉरवर्ड बायस कर लेते हैं लाइक दिस। इसको हम बैटरी के पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे, सॉरी बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करेंगे, इसको पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे। अच्छा, पी एन जंक्शन को क्या करेंगे, रिवर्स बायस, तो यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर नेगेटिव, यानी एन को पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे, पी को नेगेटिव के साथ कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारे रिवर्स जो बेस कलेक्टर जंक्शन है रिवर्स बायस हो गया, इमिटर बेस जंक्शन जो है फॉरवर्ड बायस हो गया। अब इस केस में सिंबल कैसे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, फिर एग्जैक्टली सेम करेंगे हम। देख लीजिए ये हमारा बेस है, ठीक है, ये हमारा बेस है यहाँ पर ऐसे, तो ये हमारा इमिटर हो गया और ये हमारा कलेक्टर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर डायरेक्शन ऑफ करंट कैसे लिखेंगे, देखिए यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस है, electrons will move from N to P, तो इमिटर से लेके बेस की ओर, इमिटर से बेस की ओर करंट फ्लो होती है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना। लेकिन करंट क्या होती है, हम करंट कैसे, जो इसकी डायरेक्शन होती है वी टेक इट, हाँ पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन जो होती है ना, ये तो पता ही है आपको, इलेक्ट्रॉन तो फ्लो करते ही करते हैं, लेकिन the conventional direction of current is actually the flow of positive charge, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं फ्रॉम एन टू पी, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ होल्स जा रहे होंगे फ्रॉम पी टू एन, है ना। तो डायरेक्शन ऑफ करंट इस टाइम पे क्या है, हालाँकि लग तो ये रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स मूव हो रहे हैं इमिटर से बेस की ओर, इमिटर से बेस की ओर, लेकिन यहाँ पर हम इमिटर से बेस की ओर नहीं दिखाएँगे, हम दिखाएँगे बेस से इमिटर की ओर, बिकॉज, बिकॉज हम जो डायरेक्शन ऑफ करंट लेते हैं ना, क्या लेते हैं, opposite to the direction of flow of electrons, है ना, कन्वेंशनल डायरेक्शन, दैट इज वाई। तो ये हमारा कलेक्टर बन गया, ये हमारा इमिटर बन गया और ये हमारा बेस बन गया, ये हमारा इमिटर है, ये हमारा कलेक्टर है और ये हमारा बेस है। तो ये, ये वाला जो है ये एन पी एन के लिए है, this is the symbol for N P N and this is the symbol for P N P. तो पी एन पी में क्या होता है, एरो इनवर्ड्स होता है, और एन पी एन में क्या होता है, एरो आउटवर्ड्स होता है। यहाँ पर होल्स मूव होते हैं फ्रॉम इमिटर टू बेस, यहाँ पर होल्स मूव होते हैं फ्रॉम बेस टू इमिटर, या इलेक्ट्रॉन्स मूव होते हैं फ्रॉम इमिटर टू बेस, ठीक है। So this is all about, uh, the introduction of the junction transistor. Thank you very much.